आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जोरदार तालियों से चौपाल का आगाज एक बार फिर से। और अब चौपाल के मंच पर एक ऐसा नाम जिसे शायद चौवन दिन पहले पता नहीं था कि मैं मध्य प्रदेश का सीएम बन जाऊंगा। ये वो नाम है जो डॉक्टर साहब के जरिए भी जाने जाते हैं, पहलवान के तौर पर भी जाने जाते हैं। बीजेपी में शिक्षित नेताओं की अगर आप एक फहरिस्त तैयार कर लें तो उसमें शायद अव्वल आते हैं। एलएलबी किया है, एमबीए किया है, एमए किया है, पीएचडी कर दी है। Dr. Mohan Yadav इस वक्त नए नवेले मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के हमारे साथ मौजूद है। जोरदार तालियों के साथ स्वागत। बयालीस साल हो गए हैं राजनीति में, चौवन दिन हो गए हैं मध्य प्रदेश की कुर्सी पर बैठे हुए। सच बताइएगा, पहला फोन किसका आया और कर क्या रहे थे आप?
देखिए, हमारे यहाँ तो विधायक दल की बैठक थी और मैं आखिरी पंक्ति में अपने मित्रों से बात कर रहा था। सात के विधायक थे और स्वाभाविक रूप से हमारी पार्टी की जो परंपरा है, तो इसके पहले एक कॉमन फोटो सेशन भी हुआ। उस कॉमन फोटो सेशन में भी हम अपनी चौथी पंक्ति में बैठ कर के, लास्ट पांच ही पंक्ति थी, वहाँ मस्ती से बैठ कर के अपना अपना काम कर रहे थे।
मतलब बैक बेंचर।
हाँ, हमारी पार्टी में कोई बैक और फ्रंट का सवाल ही नहीं उठता। जहाँ रहो अपने मन से पार्टी से जुड़े रहो, यही हमारी परंपरा है।
लेकिन आपने बताया नहीं सबसे पहला फोन किसका आया?
नहीं, फोन किसी का नहीं आया।
बस ऐलान हुआ।
और क्या।
तो जब आप वहां उस पंक्ति में बैठे हुए थे और जब कहा कि Dr.
जी।
Mohan Yadav, तो आपको ये नहीं लगा कि मेरे लिए कह रहे हैं कि?
जी, कभी नहीं लगा। ये हमारे यहाँ जो काम दे दे, जैसा काम दे दे, स्थिर मन से वो काम करने की परंपरा है। इसलिए कोई बहुत बड़े बन गए, हम मुख्यमंत्री बन गए तो बड़े आदमी बन गए, ऐसा मन न तब था ना आज है। जो है सामान्य कार्यकर्ता के नाते से काम करना, ये हमारी भाजपा कार्यकर्ता की विशेषता है।
आपको इस बात का विश्वास था या आपको उम्मीद थी कि आप सीएम बन जाएंगे?
नहीं, मैंने फिर दोबारा बोल रहा हूँ कि मैं कभी ऐसा सोचते ही नहीं हूँ कि मैं कोई बहुत बड़ा आदमी हूँ, लेकिन पार्टी जो काम देगी मैं अच्छे से करने में विश्वास करता हूँ, ये मुझे कॉन्फिडेंस है।
आप कह रहे हैं बड़े आदमी नहीं है, पर मध्य प्रदेश को तो आप सीईओ की तरह चला रहे हैं, मंत्रियों को ट्रेनिंग दे रहे हैं, नए किस्म की तरीके से मध्य प्रदेश को चलाने की कोशिश कर रहे हैं।
नहीं, देखिए देखिए, मैं यशस्वी प्रधानमंत्री को आदर्श मानता हूँ और उनने जब से सरकार चलाना चालू की तो वो सुशासन की बात करते हैं, पारदर्शिता की बात करते हैं, जवाबदेही की बात करते हैं, तो ये केवल बात से तो बात नहीं बनेगी।
हम्म।
और जब मैं अपने मंत्रिमंडल की तरफ देखता हूँ तो हमारे मंत्रियों में कई ऐसे हैं जो पहली बार के मंत्री हैं। मैं वैसे विभिन्न प्रशासनिक पदों पर रहा हूँ, तो मैं इस बात को समझता हूँ कि सीधे किसी को चेयरमैन बना देना, सीधे मंत्री बना देना, सीधे कोई और जवाबदारी दे देने में थोड़ी सी प्रशासनिक ट्रेनिंग कर दें तो उसको गुणवत्ता कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगी और जवाबदेही और पारदर्शिता का भी बड़ा रोल रहेगा।
हम्म।
और उसी नाते से हमने मंत्रिमंडल के गठन के बाद दो दिन की ट्रेनिंग की और बड़े अच्छे से हर एक सत्र में हर एक मंत्री ने, चाहे वो हमारे कई मेरे मंत्री तो ऐसे भी है जो माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री के साथ में मंत्री रह चुके हैं, वो अभी हमारे स्टेट के मिनिस्टर हैं, तो उनने उनके अनुभव भी साझा किए।
हम्म।
कई प्रशासनिक दृष्टि से अनुभवी लोगों को हमने आमंत्रित किया। रामभाल महाओगी महालगी हमारा एक प्रशिक्षण संस्थान है मुंबई का, उनके माध्यम से भी और भारत शासन के नीति आयोग के माध्यम से हमने ट्रेनिंग कराई और वो दो दिन की बहुत अच्छे से ट्रेनिंग हुई।
अच्छा, और आते ही ट्रेनिंग भी करवा रहे हैं, लाउड स्पीकर भी बैन करवा रहे हैं, सुना है मीट मछली भी आपने उसकी बिक्री भी बंद कर दी। मतलब संदेश क्या देना चाह रहे हैं आप?
देखिए, सुशासन का अगर सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय किया है कि लाउड स्पीकर किस स्तर तक बजाया जाना चाहिए, किन किन की परमिशन है, तो मैं समझता हूँ कि अगर कानून का पालन कोई भी हो, सबको करना ये हमारी जवाबदेही है। कानून का राज है, सुशासन हमारी संविधान की व्यवस्थाओं के अंतर्गत ही तो सारी कल्पना की जा सकती है। तो अगर फूड सेफ्टी का अपने आप में कानून है कि खुलेआम में अगर ये खाद्य पदार्थ बिकेंगे तो इससे दोनों तरह से नुकसान है, शरीर की दृष्टि से भी और कानून भी टूटता है।
हम्म।
तो इसलिए स्वाभाविक रूप से हमने कहा कि भाई
मतलब फैसले लेने से आप कतराएंगे नहीं, कुल मिलाकर फैसले लेने से कतराएंगे नहीं आप, कड़े फैसले।
जी नहीं, ये कि अगर जवाबदारी दी तो फिर कैसे कतराएंगे।
तो फिर यूसीसी वहां उत्तराखंड में लागू हो गया है, असम में कहा जा रहा है हिमंत बिस्वा शर्मा की तरफ से कि वो भी सोच रहे हैं, कड़े फैसले ले ही रहे हैं, तो यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या आप लेकर आएंगे?
मैं फिर दोहराना चाहूँगा, यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में जो केंद्र सरकार के द्वारा बताया जाएगा, राज्य सर, राज्य सरकार अक्षरशः उसका पालन करेगी।
लेकिन आपका विचार क्या है?
मेरा विचार मोदी जी के साथ चलने का।
यूसीसी के फेवर में हैं आप?
मैंने फिर कहा कि जैसे हमारी भारत सरकार चाहेगी निश्चित रूप से हम वो सब करेंगे।
आपका पहला इंटरव्यू है सीएम बनने के बाद, लेकिन आप जलेबी अभी भी बड़ी अच्छी बना रहे हैं।
नहीं, जलेबी नहीं बना रहा, मैं सीधे बता रहा हूँ। <laughs>
पोहा जलेबी ये तो उज्जैन की खासियत है।
नहीं, जलेबी <laughs> आइए, आपको निश्चित रूप से मिष्ठान हमारे जलेबी के रूप में है।
मैं तो उज्जैन की बहू हूँ और आप वहां से तीन बार विधायक चुनकर आए हैं,
अरे वाह, बहुत अच्छा है, बधाई, बहुत अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बधाई, मुझे अच्छा लग रहा है जी।
तो इसी बात पर बता दीजिए, यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर क्या विचार है आपके?
देखिए, हमारी पार्टी की स्पष्ट धारणा है, हम अपने कई एथिक्स को लेके चलते हैं जिसके आधार पर हमारी विचारधारा वर्षों वर्षों तक दुनिया के सारे लोग जानते हैं।
हम्म।
इस नाते से हमारे शासन करने के आधार पर चाहे कॉमन सिविल कोड हो या जो जो भी भविष्य में भारत सरकार हमको इस दिशा में मार्गदर्शन करेगी, हम निश्चित रूप से उस दिशा में बढ़ेंगे।
आप ओबीसी का एक बड़ा चेहरा है। कहा यह जा रहा है कि चुनाव मध्य प्रदेश में आपको, लेकिन निशाना साध दिया दो अलग जगह पर, बिहार में भी और उत्तर प्रदेश में भी। क्या बिहार और उत्तर प्रदेश के यादव वोटर्स बीजेपी को वोट करेंगे आपके चेहरे को देखकर?
मैं इसी बात का थोड़ा सा आपका आ, मेरा मत भिन्नता होगी। क्या उत्तर प्रदेश, बिहार या बाकी राज्यों में आप जातियों से बांट कर क्यों देखते हैं? कार्यकर्ता के नाते मुझे नहीं जाना चाहिए। मैं भारतीय जनता पार्टी का सिपाही हूँ। अपने विचार का झंडा लेके भारत में जहां भारतीय जनता पार्टी पहुंचाएगी मैं वहां जाने को तैयार रहूंगा। ये हमारे अपनी पार्टी की विचारधारा के आधार पर हमारे से जुड़े हुए सारे लोगों को जोड़ने का मौका है। और स्वाभाविक रूप से एक राजनीतिक दल के कार्यकर्ता होने के नाते से हमारी अपनी जहां, और मैं समझ सकता हूं कि मैं भाजपा के नाते से भी नहीं गया था, मैं तो केवल वहां एक अपना श्री कृष्ण विचार मंच उस नाते से गया था। तो स्वाभाविक रूप से विचारों की अभिव्यक्ति के आधार पर जहां हमको इस तरह से निमंत्रण मिले वहां हमको जाना चाहिए।
हम्म। नहीं तो ये तो सच है ना कि बिहार में जैसे ही आप गए इंडी गठबंधन को दिल का दौरा पड़ गया।
नहीं, ये गलतफहमी मैं नहीं पालता हूँ, मेरे जाने से कुछ हो गया। वो एक राजनीतिक घटनाक्रम हम सब जानते हैं जिसका क्या स्थिति बनी है। वो एक अपनी अलायंस से जो लालू जी और नीतीश जी का था, स्वाभाविक रूप से नीतीश जी उससे बाहर आए और भाजपा से जुड़े, तो मुझे तो आनंद आया इस बात के लिए।
हम्म। तो नीतीश जी कैसे मुख्यमंत्री लगते हैं आपको?
मैं ये थोड़ी बोल सकता, नीतीश जी का तो अपने आप में हमारे साथ लंबा अनुभव है और भारतीय जनता पार्टी के नाते से मैं समझ सकता हूँ कि उनका सबसे ज्यादा सरकार में साथ रहने का अनुभव तो हमारे साथ का ही है।
नहीं तो मैं बारह दिन पहले आपसे ये सवाल पूछती तो आप कहते नहीं माहौल खराब है, नीतीश जी से हो नहीं पा रहा है।
नहीं, मैं अपने राज्य की बात करूंगा, वहां की बात क्यों करूंगा?
तो आप कह रहे हैं नीतीश बाबू के साथ आपका लंबा चलने वाला है।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी के साथ मैं अगर दूर से देखता हूँ, यद्यपि मेरा सीधा उनसे परिचय नहीं है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के साथ उनका वर्षों से अनुभव रहा और हम सब जानते हैं कि बिहार को कई मामलों में उनने अगर अग्रगण्य राज्य के रूप में लाए हैं।
हम्म। अब चूंकि हम बिहार और उत्तर प्रदेश आप वहां गए थे इसीलिए इस बारे में चर्चा करनी जरूरी थी। विपक्ष आपको चैलेंज कर रहा है बीजेपी को। राहुल गांधी कह रहे हैं कि जातिगत जनगणना करवा के दिखाइए ना, आप तो ओबीसी का बड़ा चेहरा है। आपने कहा कि नहीं मुझे जाति में मत बांटो, लेकिन जातिगत जनगणना होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? मध्य प्रदेश में होगी कि नहीं?
देखो, माननीय प्रधानमंत्री ने केवल देश में चार जातियां बताई है और मैं उनकी बात से सहमत हूँ। उन चारों जातियों के अलावा उन जातियों पे बात करना मुझे लगता है आज के इस अवसर पर बेमानी होगा।
पर जातिगत जनगणना होनी चाहिए कि नहीं?
मैंने फिर दोबारा निवेदन किया कि हमारे लिए पूरे भारत के सभी अंचल को साथ में लेके चलने की जो भारतीय जनता पार्टी की अवधारणा है, मैं उसमें विश्वास करता हूँ।
आप कह रहे हैं कि हम सबको साथ लेकर चल रहे हैं, तो क्या विपक्ष सबको बांट रहा है?
जी बिल्कुल, आपके सामने ही है विपक्ष क्या कह रहा है। विपक्ष के बारे में बात करें, खासकर कांग्रेस के बारे में बात करें, वो नित नए उनके जो सगुफे होते हैं उसके अंदाज लगा लीजिए। भगवान राम के मंदिर को मामले को लेकर वही हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में खिलाफ गए, बाद में उनने निमंत्रण तक ठुकरा दिया। तो ये कांग्रेस का चरित्र सबने देखा है, और वो क्या उनके जैसे उनके साथ में आने वाले सब लोगों के चरित्र दुनिया देख रही है।
वो कह रहे हैं उस दिन नहीं गए ना, 22 को नहीं गए, बाद में तो जाएंगे।
मैंने आपसे फिर निवेदन किया कि भाई मैं आपको निमंत्रण अगर देता हूं तो कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है कि भगवान राम के निमंत्रण को ठुकराए। चलो कोई बात नहीं, पुराना जमाना था जब आपने विरोध कर लिया होगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया, सुप्रीम कोर्ट के दिए गए फैसले के आधार पर भगवान राम का मंदिर बन रहा था।
तो डॉक्टर साहब आपको क्यों लगता है क्यों विपक्ष नहीं आए, क्या वजह थी?
अब मैं ये थोड़ी जान सकता हूँ उनने क्या सोच के किया। उनको लगता है वो आज तक हिंदू मुस्लिम को दो हिस्सों में देख करके हमेशा उस झगड़े के आधार पर मुस्लिम वोट बैंक की चिंता करते, इसलिए नहीं गए, ऐसा मैं मान सकता हूँ।
हम्म।
बाकी तो वो बताएंगे उनने क्यों नहीं गए।
पर अभी आपने देखा कि, अ, राहुल गांधी शिवजी के दरबार में गए, पूजा अर्चना उन्होंने की, वो तस्वीरें भी आपने देखी होगी।
भगवान राम के मंदिर पे उद्घाटन के समय क्यों नहीं गए, ये जवाब पूरा देश पूछ रहा उनसे। अब, अब दिखावे करने से क्या होता है? जब दुनिया देख रही थी, विश्व में सारा इंतजार कर रहा था भगवान राम के गर्भगृह के प्रवेश करने का, आप बताइए भारत के कौन से अंचल के कौन सी हस्तियां वहां उपस्थित नहीं थी? नहीं थे। अगर नहीं थे तो राहुल गांधी और उनकी पार्टी उपस्थित नहीं थी।
हम्म।
तो वो इस बात को क्यों नकारती है? भगवान राम के मामले में उनका ऐसा दृष्टिकोण क्यों होना चाहिए?
तो भगवान राम आपको आशीर्वाद देंगे और विपक्ष को नहीं, आपको लगता है? और, और मैं, मैं राजनीतिक तौर पर पूछ रही हूँ।
ये हम थोड़ी कह रहे थे। मैं दूसरी बात कह रहा हूं, भगवान राम क्या करेंगे? भगवान तो सब पे कृपा करते हैं, लेकिन कृपा पाने वाले की भाग्य भी तो होना चाहिए उनका।
हम्म।
अगर वो हमारे अपने समुदाय को अपमानित करते हैं तो अपमान करने वाले समाज को विश्वास करना, विचार करना पड़ेगा नहीं कि इनके बारे में क्या करना चाहिए।
पर रामलला आपको 400 पार पहुंचाएंगे इस बार?
मैं ये इस बात नहीं कह सकता हूँ, ये मेरे हक की बात भी नहीं, मैं मध्य प्रदेश की बेहतरी की बात करता हूँ, madhya Pradesh की बेहतरी की बात करूँ।
तो वहां पर आपने देखा कि, अ, 2014 की बात करें तो 27 आए, फिर 28 हो गई, इस बार 29 से 29।
देखिए, हम तो यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में, आप बताइए, देखो ये कितना हमारे लिए वर्तमान के अगर लोकतंत्र की बात करें तो आज के समय में मतदाता की जागरूकता और मतदाता की जो ताकत है, परमात्मा की दया से माननीय मोदी जी के नेतृत्व में पहली बार ऐसा हुआ कि समूचा देश एकजुट होकर के एक दल की सरकार बनाता है, ये बड़ी बात है।
हम्म।
और दूसरी बात, फिर 2019 में एक दल की सरकार बनाता, मोदी जी के नेतृत्व में पूरा देश आज जिस ढंग से खड़ा है, ये लोकतंत्र की परिपक्वता भी है और जनता के साथ मोदी जी का एक अटूट रिश्ता है, भारतीय जनता पार्टी के प्रति अगाध विश्वास है, उसका परिणाम एक निश्चित रूप से अखंड जनादेश मिल रहा है, कोई खंडित जनादेश नहीं मिल रहा है।
तो अब की बार हम्म। तो उस अखंड का एक आंकड़ा दे दीजिए ना डॉक्टर साहब, मतलब 29 में से 29 लाएंगे कि नहीं लाएंगे?
नहीं, आंकड़ा तो निश्चित रूप से, मैं आंकड़ा कुछ निश्चित रूप से हम उनके नेतृत्व में इसी दिशा में काम करेंगे।
और 400 पार जाएगी कि नहीं जाएगी?
अब ये तो मैं नहीं कह सकता, मैं अपने राज्य की बात करूंगा, निश्चित रूप से हमारा पिछला रिकॉर्ड टूटेगा, ऐसा मैं मान सकता हूँ।
पिछला रिकॉर्ड टूटेगा।
अब ये मैं मान सकता हूँ।
हमारे साथ मध्य प्रदेश का ही, अ, जाना माना चेहरा और आप जानते हैं मनोज शर्मा जी यहाँ पर मौजूद हैं। एक सवाल आपसे पूछना चाहते हैं अगर आप इजाजत देते हो।
जरूर जरूर।
सर, मेरा सवाल ये है कि अयोध्या में राम मंदिर तो बन गया, अब ये मध्य प्रदेश की सरकार ने एक जो सीता मंदिर की पहल की थी श्रीलंका में, उसके लिए आप क्या करेंगे?
देखिए, ये मेरे समय की बात तो नहीं, लेकिन पूर्ववर्ती हमारे, अ, मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह जी चौहान ने निर्णय किया था और संस्कृति मंत्रालय के माध्यम से अगर वो निर्णय की हम समीक्षा कर रहे हैं, हम तो पहले अपने राज्य के अंदर देखेंगे और उसके बाद हमको लगता है कि उस दिशा में कल्चर मिनिस्ट्री ने कुछ काम किया है तो मुझे लगता है कि पुरानी योजनाओं के आधार पर निश्चित रूप से उसमें विचार करेंगे।
मतलब सीता मंदिर बनेगा?
मैंने फिर कहा कि अगर हमारी सरकार ने तय किया है तो शिवराज सिंह जी के कई ऐसे कामों को लेकर के हम समीक्षा करते हुए अपने संसाधन के आधार पर निश्चित रूप से बनाने के लिए जाएंगे।
अच्छा, अ, मध्य प्रदेश को आप एक अलग तरीके से, अ, चलाने की और उसे ढालने की कोशिश कर रहे हैं और आप कह रहे हैं मैं मध्य प्रदेश पर ही केंद्रित भी रहना चाहता हूं। मुझे इस वक्त इस चौपाल के मंच से न्यूज़ 18 इंडिया के आप मध्य प्रदेश की जनता को वो तीन बातें बता सकते हैं जो आने वाले दिनों में आप पक्का लागू कर देंगे, वो कौन सी चीजें होंगी?
देखिए, कई ऐसे काम है। उदाहरण के लिए मैं आपको हाँ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मध्य प्रदेश हमारे कई कारणों से मध्य का भी प्रदेश है जो देश की सारी आबो हवा में हमारे यहाँ कोई बड़ी बाढ़ नहीं आती है, कोई बड़ा तूफान नहीं आता, कोई बड़े समुद्र की हमारे यहाँ दूसरी परेशानियां नहीं है, तो विकास की अपार संभावना है।
मैं तो तीन, हाँ।
इसलिए सुशासन के माध्यम से हम हर जिले के अंदर विकास की बयार लाएंगे जिसमें जिसको रोजगार परक होगी, रोजगार की बड़े पैमाने पर हमारे यहाँ दरकार है और हम उस दिशा में आगे बढ़ेंगे। शिक्षा की व्यवस्था में सुधार करते हुए हम यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में शिक्षा के शिक्षा नीति लागू करने में नंबर वन रहे हैं और अभी हमने देश के सकल पंजीयन दर जी ई आर जिसको बोलते हैं उसमें नंबर बनाए हैं, हम निश्चित रूप से उसमें भी जाएंगे।
हम्म।
उपलब्ध संसाधनों के आधार पर हमारे जो संसाधन है उनका बेहतर उपयोग करते हैं, जैसे माइनिंग के सेक्टर में हम देश में नंबर बनाए हैं, तो इस तरह से जो वनांचल का हमारा अपार क्षेत्र है, तो जहां जिस प्रकार की व्यवस्था रहेगी उसमें सब क्षेत्रों में समान रूप से काम करके प्रदेश को साढ़े, साढ़े आठ करोड़ जनता की बेहतरी के लिए जो कर सकते हैं वो जरूर करेंगे।
हम्म। डॉक्टर साहब, आप हमारे इस मंच पर आए, मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार अगर आपने साक्षात्कार दिया तो उसके लिए न्यूज़ 18 इंडिया को चुना, चौपाल के मंच को सु-, चुना। आपको खूब सारी शुभकामनाएं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे डॉक्टर mohan yadav जो बता रहे थे कि कैसे मध्य प्रदेश को आगे ले जाने वाले हैं। आंकड़ों पर कह रहे हैं कि आप मुझसे बात कीजिए मध्य प्रदेश की, बाकी सब चंगा है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब।
और मध्य प्रदेश को भारत का हृदय कहा जाता है। उम्मीद करती हूं कि देश की करोड़ों जनता जो है हृदय जरूर जीत लिया होगा इस चर्चा ने। लेकिन मैं अनुरोध करूंगी mohan yadav जी, आप कुछ पल के लिए जरूर मंच पर रहें और साथ ही अनुरोध करूंगी कि editor news18 India and Hindi digital Jyoti Kamal ji मंच पर आएं और mohan yadav जी को धन्यवाद दें।
तो सुना आपने सीएम डॉक्टर mohan yadav का एक्सक्लूसिव इंटरव्यू, और इस इंटरव्यू के दौरान कई सारे सवाल जो उनसे किए गए, चाहे सत्ता पक्ष के चाहे सत्ता पक्ष के हों, चाहे विपक्ष के हों, चाहे कानून व्यवस्था को लेकर हो, चाहे अन्य राज्यों की राजनीति को लेकर हो, बेबाकी से जवाब दिया मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav ने। और आप देखिए कि बार-बार जब उनसे एक नंबर पूछा जा रहा था लोकसभा इलेक्शन के लिए, तो उनका यही कहना था कि बीजेपी ने जो तय कर दिया है, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो तय कर दिया है, जो लक्ष्य निर्धारित है वो सबके सामने है ही, लेकिन जिस तरीके की गाइडलाइन जारी की गई उसके अंतर्गत काम किया जाएगा। यूसीसी को लेकर भी उन्होंने बेहतरीन जवाब दिया। बीजेपी में सब कुछ ठीक है, सब कुछ सही है, यहां तक कि बिहार की राजनीति में जब नीतीश कुमार को लेकर उनसे सवाल किया गया तो उनका यही कहना था कि वो पर्सनली तो उनको नहीं जानते हैं, लेकिन अच्छा खासा कार्यकाल जरूर उन्होंने राजनीति को दिया है। तो जाहिर सी बात है कि बीजेपी के साथ जब पहले नीतीश कुमार ने काम किया, बहुत बेहतरीन तरीके से बिहार को एक नई दिशा दी गई और इस बार फिर से नीतीश कुमार बेहतरीन प्रदर्शन करके दिखाएंगे। ये तमाम सवाल जो बिहार और उत्तर प्रदेश की राजनीति को लेकर भी किए गए, उन्होंने बेहतरीन तरीके से जवाब दिए।
वहाँ उत्तराखंड में लागू हो गया है, असम में कहा जा रहा है, अ, हिमंत बिस्वा शर्मा की तरफ से कि वो भी सोच रहे हैं, कड़े फैसले ले ही रहे हैं, तो यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या आप लेकर आएंगे?
मैं फिर दोहराना चाहूँगा, यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में जो केंद्र सरकार के द्वारा बताया जाएगा, राज्य सर-, राज्य सरकार अक्षरशः उसका पालन करेगी।
लेकिन आपका विचार क्या है?
मेरा विचार मोदी जी के साथ चलने का।
यूसीसी के फेवर में हैं आप?
मैंने फिर कहा कि जैसे हमारी भारत सरकार चाहेगी निश्चित रूप से हम वो सब करेंगे।
तो देखा आपने, यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर भी उनका साफ तौर पर कहना था कि जैसा भारत सरकार करेगी वैसा ही वो लागू करेंगे मध्य प्रदेश में भी। और जाहिर सी बात है कि जो सरकार ने तय किया, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तय किया, उसी के आधार पर मध्य प्रदेश में भी तमाम, अ, जो, अ, निर्णय है वो लिए जाएंगे। वक्त एक छोटे से ब्रेक का है।